लोकसभा चुनाव के लिए aparna yadav से काफ़ी बड़े चेहरे यहाँ पर मौजूद हैं। 80 के 80 लोकसभा सीट पर एक से बढ़कर एक राजनेता उतारे जाते हैं बीजेपी की तरफ से, जो एक से बढ़कर एक धुरंधर होते हैं। लेकिन अपर्णा बिष्ट यादव को अभी इतना राजनीतिक एक्सपीरियंस नहीं है।
देखिए, अपर्णा को इस बार भी मौका नहीं मिलने वाला है, चाहे वो कितना भी तिल मिलाया जाए, जितना भी बयान आ जाए, लेकिन उन्हें मौका नहीं देने वाली बीजेपी। अभी भी उन्हें जो है कहीं ना कहीं, अ, इंतजार करवाएगी। सर।
नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। एक बार फिर से स्वागत है हमारे स्पेशल प्रोग्राम आमने सामने में, जिसमें हम चर्चा करेंगे एक बार फिर से यूपी की सियासत के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि सपा संरक्षक mulayam singh yadav जी जो अब हमारे बीच नहीं हैं, उनके गुजर जाने के बाद पूरी ही विरासत को संभालते हुए नजर आ रहे हैं। ना सिर्फ परिवार को बल्कि समाजवादी पार्टी को भी उनके बड़े बेटे सपा प्रमुख akhilesh yadav. जिस तरीके से देखने को मिला कि साल 2022 में दिसंबर के महीने में मैनपुरी लोकसभा सीट पर ऐतिहासिक जीत हासिल की उनकी बड़ी बहू dimple yadav ने, और अब वह सांसद बन चुकी हैं। ऐसे में देखा जाए तो dimple yadav विपक्ष के लगातार निशाने पर बनी हुई हैं। आपको बता दें कि dimple yadav ने 2,88,461 मतों के अंतर से बीजेपी के उम्मीदवार रघुराज सिंह शाक्य को हरा दिया। लेकिन दूसरी ही तरफ यहां पर उनकी देवरानी यानी कि बीजेपी से, यहां पर अपर्णा बिष्ट यादव को लेकर भी अटकलें तेज हो गई कि अपर्णा बिष्ट यादव के लिए यहां पर सीएम YogiAdityanath के क्या कुछ अहम फैसले होंगे। फिलहाल देखा जाए तो यहां पर योगी कैबिनेट में उन्हें जगह नहीं मिली, आजमगढ़ मैनपुरी में भी उन्हें उतारा नहीं गया, टिकट नहीं दिया गया, ना ही स्टार प्रचारक के तौर पर नजर आई। लेकिन अब ये दावे किए जा रहे हैं कि कहीं ना कहीं नगर निकाय चुनाव से हटकर नगर निगम चुनाव में लखनऊ से मेयर पद की दावेदारी के लिए उन्हें आगे किया जा सकता है, क्योंकि अपर्णा का नाम टॉप पर बना हुआ है। और ऐसे में देखा जाए तो अपर्णा के साथ साथ यहाँ पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ साथ प्रोफेसर से लेकर डॉक्टर्स तक के नाम आ, सामने आ चुके हैं। ऐसे में यहाँ पर अपर्णा को लेकर अटकलें अब भी तेज है। बीजेपी की बीजेपी ने अपने उम्मीदवार को आगे तक नहीं किया है, लेकिन दूसरी ही तरफ akhilesh yadav ने यहाँ पर बेहद बड़ा ऐलान कर दिया है। सबसे पहले आपको जानकारी देना चाहेंगे कि akhilesh yadav की क्या कुछ रणनीतियां हैं, akhilesh yadav ने आखिरकार किसे आगे किया है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि आखिरकार अपर्णा के लिए क्या कुछ कोई वाकई में रणनीति हो सकती है। दरअसल आपको बता दें कि नगर निगम चुनाव की तारीखों का ऐलान अब तक नहीं हुआ है, लेकिन नगर निगम चुनाव में यहां पर मेयर पद की दावेदारी के लिए सपा प्रमुख akhilesh yadav ने अहम फैसला सुना दिया है। लखनऊ में मेयर पद के लिए पहली बार किन्नरों की दावेदारी देखने को मिल रही है। जहां एक तरफ किन्नर प्रियंका के निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान हुआ, तो वहीं सपा से किन्नर महासभा प्रदेश अध्यक्ष पायल भी दावेदारी के लिए आगे कर दी गई हैं। YouTube पर वह काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं और सपा नेता पायल ने कहा कि अखिलेश भैया ने मुझे लखनऊ से मेयर का टिकट देने का आश्वासन दिया। 99% उम्मीद है कि लखनऊ की अगली मेयर मैं ही बनूंगी। उन्होंने कहा कि मैनपुरी में लोकसभा चुनाव जीतने के बाद अखिलेश भैया निकाय चुनाव को लेकर चर्चा कर रहे थे। उन्होंने मुझे वहां से टिकट देने के बारे में बात की और मुझे मुझसे बात भी कही। यहाँ पर अब देखा जाए तो उन्होंने ये भी कहा है कि मैंने रियलिटी शो बिग बॉस का ऑफर तक ठुकरा दिया। अब बात यहाँ पर पायल को लेकर आती है जो यहाँ पर बड़े-बड़े दावे करती हुई नजर आ रही हैं। तो फिलहाल यहाँ पर अपने सहयोगियों से राय लेना चाहेंगे, अबरार से हम राय लेना चाहेंगे कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है। जिस तरीके से सपा प्रमुख akhilesh yadav ने अब एक किन्नर को मैदान में उतार दिया है जो सपा से अध्यक्ष भी है, ऐसे में देखा जाए यहाँ पर बीजेपी की तरफ से क्या कुछ बड़े फैसले अब सुनने को मिल सकते हैं, क्योंकि नाम यहाँ पर लिस्ट में इस वक्त रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का भी है। तो आप इस पर क्या कहना चाहेंगे?
लगातार आप देखिए इस वक्त उत्तर प्रदेश की सियासत में नगर निकाय चुनाव को लेकर के तमाम पार्टियां कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि चेहरों पर गौर कर रही है, ताकि इस बार जिस तरीके से akhilesh yadav ने भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ी चुनौती खड़ी की है, खासतौर से मैनपुरी सीट पर जीत हासिल करके, क्योंकि बीजेपी ने वहाँ पर बड़ी ताकत झोंकी थी। और ऐसे में akhilesh yadav का यही आप कह सकते हैं कि फैसला हो सकता है कि इस बार अलग ढंग से चुनाव में उतरना उतरा जाए और ताकि जो है बीजेपी जो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में सरकार को लेकर के काफ़ी ज़्यादा इस वक्त आश्वस्त नजर आ रही है कि जीत तो उनकी तय ही है, लेकिन akhilesh yadav जिस तरीके से लगातार अपने रणनीतियों में बदलाव कर रहे हैं, नए नए चेहरों के साथ जाने की जो खबरें आ रही है वो सीधे तौर पर बीजेपी की नींद उड़ाने के लिए काफ़ी है। और इस बीच बीजेपी भी यही चाहेगी कि 2024 लोकसभा चुनाव से ठीक पहले जब ये चुनाव हो रहे हैं तो इस चुनाव में उनके ही उम्मीदवार की जीत बिल्कुल यकीनी मानी जाए। लेकिन ऐसे में देखना काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प रहने वाला है कि akhilesh yadav क्या वाकई mulayam singh yadav के देहांत के बाद इस बार भी जो है चुनाव में अपने उन तमाम रणनीतियों को जो है एक तरीके से इस्तेमाल करते हुए जीत हासिल कर पाएंगे या फिर हार होगी।
जैसा कि अबरार ने यहाँ पर बात साफ तौर पर कह दी है कि सपा की रणनीतियां वाकई में यहाँ पर बीजेपी के लिए काफ़ी बड़े पैमाने पर बनती हुई दिखाई दे रही हैं। आगे हम राय लेना चाहेंगे दीपक से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है कि जिस तरीके से यहाँ पर सपा से यहाँ पर मैदान में पायल को उतार दिया गया है, लेकिन अब आपको क्या लगता है क्या बीजेपी यहाँ पर पूरे तरीके से अपर्णा बिष्ट यादव को ही तैयार करेगी या फिर कोई और यहाँ पर बाजी मार सकता है?
देखिए, aparna yadav को लेकर जब भी कोई चुनाव का माहौल बनता है सबसे पहले नाम अपर्णा को ही आता है, क्योंकि अपर्णा एक बड़ी नेता है और यादव परिवार की छोटी बहू है, तो सबकी नज़रें उन पर बनी हुई है कि आखिर बीजेपी उनको जिम्मेदारी देगी क्या, और अगर उनको जिम्मेदारी देती है तो क्या यादव परिवार के खिलाफ ही उतारेगी या किसी भी विपक्षी नेता के खिलाफ उतार देगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, लेकिन अभी तक aparna yadav को देखा जाए तो जनता के बीच सक्रिय है, सोशल मीडिया पर जो एक्टिविटी उनकी नजर आती है जनता के बीच सक्रिय है, और जिस तरीके से वो जागरणों में, स्कूल के प्रोग्राम में शामिल होती हैं, उसे साफ पता चलता है कि ज़मीनी स्तर पर, बिल्कुल ज़मीनी स्तर जो होता है ग्रास रूट लेवल, वहां तक पहुंचने की कोशिश है।
और ऐसे जब बात आती है तो नगर निकाय चुनाव, यानी कि जब बात आती है नगर निकाय चुनाव की तो सबसे अच्छा पद मेयर पद का ही रहता है। तो रही बात अपर्णा बिष्ट यादव की, इससे पहले भूपेंद्र चौधरी के साथ मुलाकात की तस्वीरें काफ़ी वायरल हुई थी, फिर उसके बाद यहाँ पर उनके बयान काफ़ी वायरल हुए और उसके बाद उनकी आज भी चर्चा इस बात की रहती है कि उनको कोई पद दिया जाएगा।
तो क्या आपको लगता है कि अब योगी सरकार इस बार उन्हें कोई मौका जरूर देगी या फिर लोकसभा चुनाव में ही उनको मौका मिलेगा?
जी देखिए, लोकसभा चुनाव के लिए अपर्णा यादव से काफ़ी बड़े चेहरे यहाँ पर मौजूद हैं। 80 के 80 लोकसभा सीट पर एक से बढ़कर एक राजनेता उतारे जाते हैं बीजेपी की तरफ से, जो एक से बढ़कर एक धुरंधर होते हैं। लेकिन अपर्णा बिष्ट यादव को अभी इतना राजनीतिक एक्सपीरियंस नहीं है। अगर लोकसभा चुनाव पर दाव लगाती है तो ये सबसे बड़ा दाव होगा। अभी नगर निकाय चुनाव पर उतार दें, डेढ़ साल का वक्त रहेगा, डेढ़ साल के अंदर उनका राजनीतिक दाव पेच देख ले, फिर लोकसभा चुनाव के लिए अगर सही लगे तो वहां पर उतार सकते हैं।
जैसा कि यहाँ पर दीपक ने अपनी बात रखी, कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव के लिए भी उन्हें आगे किया जा सकता है। अब हमारा आखिरी सवाल रहेगा यहाँ पर हमारे सहयोगी आसिफ से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है, क्योंकि देखा जाए तो यहाँ पर जिस तरीके से अपर्णा को लेकर अटकलें तेज है, लेकिन यहाँ पर एक किन्नर को यहाँ पर मैदान में उतार दिया है akhilesh yadav ने, तो ऐसे में यहाँ पर समाजवादी पार्टी की रणनीतियां बदलती हुई नजर आएंगी अगर वाकई में अपर्णा बिष्ट यादव को मेयर पद के लिए आगे कर दिया जाता है, क्योंकि यहाँ पर पायल को मैदान में उतारा गया, वो साफ तौर पर कह चुकी है कि उन्हें उम्मीद है वह जीत हासिल करेंगी जिस तरीके से अखिलेश भाई ने उन्हें आश्वासन दिया है। आपको यहाँ पर क्या लगता है कि अपर्णा को अगर बीजेपी आगे करती है तो क्या अपर्णा के चलते यहाँ पर akhilesh yadav अपना प्लान बदलेंगे?
अगर प्रांशी हमारा आप देखें जिस तरह से आपने कहा अभी ट्रांसजेंडर की बात हो रही है, हालांकि ऋतिक ने इस पर भी स्टोरी की, मैं बहुत खुश हूँ। देखिए आज हमारे आज़ाद भारत के इतिहास में सबको जीने का हक है। हमारा आप देखते हैं या तो फिर राजनीति में या तो मुसलमान, हिंदू, सिख, ईसाई तमाम लोग हैं, लेकिन इस लोगों को कभी तवज्जो नहीं दिया जाता और ये पहली बार उन्हें मौका मिला है, ये बहुत खुशी की बात है। और क्यों ना हो, क्या उन्हें अधिकार नहीं है? उनको जिस तरीके से इज्जत, उनको जिस तरह से सम्मान और जिस गंदे नज़र से देखा जाता है, हम सब सब के सब, मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा पहला और मैं बहुत खुश हूँ। भले जीत हार एक अपनी जगह मसला है, लेकिन हक तो उन्हें भी है ना। जितना हमें हक लोकतंत्र और संविधान देता है उतना उसको भी देता है, लेकिन उनका अलग ओहदा क्यों, उनसे नाइंसाफ़ी क्यों, उनसे छुआछूत क्यों? तो ये मैं बहुत खुश हूँ। अब सवाल अखिलेश की बात करते हैं। देखिए, मुझे लगता है कि जैसे ही जब उनकी एंट्री हुई है यहाँ पे, अगर वाकई में देश के नागरिक हैं और एमएलसी चुनाव है, तो मुझे लगता है अखिलेश और योगी दोनों को सोचना चाहिए कि इन्हें आगे देंगे तो इन्हें एक बहुत बड़ा जो है लोगों को अंदर नसीहत मिलेगा। वहीं आप देखिए द्रौपदी मुर्मू जी जब आई थी, लोगों ने उनका स्वागत किया, विपक्ष ने भी उनका स्वागत किया, तो मुझे लगता है इनका भी स्वागत करना चाहिए।
तो आपको लगता है क्या जीत उनकी अब कंफर्म मानी जा सकती है?
नहीं, कंफर्म तो जीत नहीं है, लेकिन अगर ये लोग सहयोग कर दें, अगर मैं रहता तो मैं तो सबसे पहले इन्हीं का सहयोग करता, लेकिन अगर ये लोग करते तब जीतेंगे, क्योंकि मुझे पता है उनकी ज़्यादा पकड़ नहीं होगी, बेचारी गरीब होंगे, इतने पैसे कहाँ से लाएंगे। योगी जी अखिलेश जी के तो थोड़ी ना इतना पैसा होगा, तो मुश्किल तो मुश्किल है ही, लेकिन अगर जी भगवान करे कि वो जीते, हम तो दुआ यही करेंगे।
अपर्णा के लिए लास्ट आपको क्या लगता है बीजेपी का प्लान उनके लिए क्या हो सकता है?
देखिए, अपर्णा को इस बार भी मौका नहीं मिलने वाला है, चाहे वो कितना भी तिल मिलाया जाए, जितना भी बयान आ जाए, लेकिन उन्हें मौका नहीं देने वाली बीजेपी। अभी भी उन्हें जो है कहीं ना कहीं इंतज़ार करवाएगी ज़रूर।
बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि यहाँ पर अपर्णा को लेकर और साथ ही साथ पायल को लेकर आसिफ जी ने जो बहुत ही अच्छी शानदार बात कही है कि वाकई में उन्हें भी मौका मिलना चाहिए। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि आखिरकार यहाँ पर वोट बैंक को उनकी चलते यहाँ पर क्या कुछ बढ़ावा मिलेगा, क्योंकि पायल भी यहाँ पर अपनी बात कह चुकी हैं कि उन्हें जिस तरीके से मौका मिला है वह काफ़ी ज़्यादा लकी हैं, अखिलेश भैया ने उन्हें आगे किया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ पर बीजेपी की योगी सरकार की डिप्टी सीएम यहाँ पर केशव प्रसाद मौर्य की क्या कुछ प्लानिंग प्लॉटिंग होती है, ये देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होगा। लेकिन इस मुद्दे पर आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।